हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? गुड मॉर्निंग, राधे राधे। और ये देखिए बाहर का व्यू, अभी सनराइज़ नहीं हुआ है और मैं अपने घर से ही आपको बाहर का व्यू दिखा रही हूँ। और इस समय घड़ी में बजे हैं साढ़े पाँच। और ये देखिए झिलमिलाती लाइटें कितनी प्यारी लग रही हैं और ऊपर से देखने में ये घर कितने छोटे-छोटे से दिख रहे हैं, बहुत ही सुंदर, बिल्कुल ऐसे लग रहा है जैसे कि हम पहाड़ों पर हैं। और थोड़ी ही देर में सनराइज़ हो जाएगा। इधर बिल्कुल भी बारिश नहीं है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, सुबह से ही मौसम काफ़ी गर्म है। और इधर मैंने चाय बनने के लिए रख दी थी, चाय में अदरक और दो लौंग मैंने डाल दी हैं। अच्छे से तीन चार उबाल आने तक चाय को हम पका लेते हैं। और आज चाय मैं सिर्फ अपने लिए एक कप ही बना रही हूँ। चाय में तीन चार उबाल आ चुकी हैं, चाय बनकर तैयार है। तो चलिए चाय को हम छान लेते हैं। और ये लीजिए मेरी चाय हो गई तैयार, आप लोग भी आ जाइए और चाय पी लीजिए। चाय पीने के बाद तुरंत ही मैंने झाड़ू पोछा कर लिया था और उसके बाद मैं नहा चुकी थी। नहाने के बाद इधर मैं मंदिर में आ गई थी और मंदिर के पर्दे खोल देते हैं। अभी हमारे कृष्णा देखिए सो रहे हैं मच्छरदानी के अंदर। तो सबसे पहले आकर अपने कृष्णा को हम जगा देते हैं। लाइटें भी मंदिर की हमने जला दी हैं और कृष्णा को अब हम जगा देंगे। प्यार से कृष्णा को हम सहला देते हैं। कृष्णा की हम सेवा करते हैं, इसलिए डेली कृष्णा को समय से सुलाना, खिलाना, बिल्कुल अपने बच्चे की तरह मैं अपने कृष्णा का देखभाल करती हूँ। कृष्णा को हमने सिंहासन पर बैठाल दिया है और उनका जो बिस्तर है उसको हमने अलग रख दिया है। एक गीले कपड़े से पहले मंदिर को हम अच्छे से पोंछ लेते हैं। मूर्तियों को उठाते हुए अच्छे से हम पोंछ लेंगे और उसके बाद कृष्णा को स्नान कराएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम अपना मंदिर साफ कर लेते हैं और मंदिर में जो बर्तन हैं उनको भी ले जाकर हम धुल लेंगे। मंदिर अच्छे से मैं साफ कर चुकी हूँ। सारी मूर्तियों को उठा उठा कर अच्छे से हम पोंछ देते हैं क्योंकि सूखे फूल अक्सर रह जाते हैं। और इधर मैं बर्तन भी धुल कर ले आई थी। और ये है कृष्णा का बर्तन, इसमें हमारे कृष्णा स्नान करेंगे। कृष्णा के वस्त्र हमने उतार दिए हैं। पानी में थोड़ा सा यमुना जल डाल दिया है और कृष्णा को यमुना के जल से स्नान करा दिया है। यहाँ पर एक चौकी रख दी है। कृष्णा को टॉवल से अच्छे से पहले हम पोंछ देते हैं और जो आज कृष्णा के हमने कपड़े निकाले हैं वो कपड़े हम पहना देंगे।
साथ में उनको मैचिंग ज्वेलरी भी पहना देते हैं। मैचिंग हार और मैचिंग कंगन कृष्णा को पहना दिए हैं और चंदन और केसर का तिलक लगाकर मैचिंग पगड़ी लगा दी है और इत्र लगा के बांसुरी दे दी है और ये हमारे कृष्णा हो गए बिल्कुल तैयार। और ये जो दूसरे मंदिर में कृष्णा रखे हैं, इनको भी बिल्कुल उसी तरह से हमने स्नान कराकर तैयार कर दिया था। और बाकी की जो मंदिर में मूर्तियाँ हैं, उनको स्नान तो नहीं करा सकते, इसलिए उनको भी अच्छे से हमने गीले कपड़े से पोंछकर उनको भी तिलक लगा दिया है। उसके बाद मैंने कर लिया था गीता का पाठ। पाठ करने के बाद यहाँ पर हम तुरंत आरती करने लगे थे। पूजा खत्म होने के बाद breakfast की तैयारी कर रहे थे। आज का breakfast हम बहुत खास बनाने वाले हैं। ये है मूंग की दाल। इसे हमने ओवरनाइट भिगो कर रखा था। अगर आप ओवरनाइट ना भिगोएँ तो कम से कम चार घंटे के लिए मूंग की दाल को ज़रूर भिगो दें। ये आधा कप मूंग की दाल है। दाल को दो तीन बार धुलकर मिक्सी के जार में हम डाल देंगे और इसमें डाल देंगे पाँच छः लहसुन की कलियाँ और आधा इंच अदरक का टुकड़ा। साथ में ये एक हरी मिर्च है। थोड़ा सा पानी डालकर सभी को हम पीस लेंगे। कृष्णा को भी भोग में हम यही देंगे। थोड़ी सी दाल उनके लिए हमने निकाल ली है। दाल हम पीस चुके हैं क्योंकि इसमें हमने लहसुन डाला था। अब इसी में हमने एक चम्मच अजवाइन और एक चम्मच धनिया और आधी चम्मच चिली फ्लेक्स और थोड़ी सी ये कसूरी मेथी डाल दी है। अजवाइन की क्लिप मिस हो गई थी और साथ में इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच सूजी और थोड़ी सी यहाँ पर हमने कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, ये सिर्फ कलर के लिए डाली है। अब इसमें डालेंगे गेहूँ का आटा और इसका हम एक डो तैयार करेंगे। हम आज बनाएँगे मूंग की दाल की पूड़ी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है, आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकती हैं। तो चलिए पहले इसका हम एक डो तैयार कर लेते हैं। और ये देखिए हमारा डो बनकर तैयार हो गया। दस मिनट के लिए इसे हमने रेस्ट पर रख दिया था क्योंकि इसमें हमने सूजी डाली है। सूजी फूल जाएगी तो ये डो थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा। पूड़ी का डो हो गया तैयार। अब इसकी गोला लेके हम एक लोई तैयार करेंगे। थोड़ा सा चकले पे हमने सूखा आटा लगा दिया है और एक इसकी ये लोई तैयार कर ली है। पूड़ी जैसी आप बनाना चाहें, छोटी बड़ी वैसी आप पूड़ी बना लीजिए। बहुत आसानी से ये पूड़ी बिल जाती है। और इसमें जो मसाले डाले हैं ना, उससे ये पूड़ी इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है कि आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं। चलिए तो ये देखिए पूड़ी बनकर हो गई तैयार। इसी तरह से सारी पूड़ियों को हम बना लेंगे। इधर कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए हमने रख दिया था, पूड़ी को डाल देंगे और ये देखिए फूली फूली पूड़ी बनकर हो गई तैयार। पलटकर दूसरी साइड से भी अच्छी सी पूड़ी को हम सेंक लेंगे।
और ये देखिए कितना बढ़िया पूड़ी पर कलर आया है। इसी तरह से सारी पूड़ियों को बनाकर हम तैयार कर लेंगे। चलिए तो इस पूड़ी को लेते हैं हम निकाल। देखने से ही कितनी बढ़िया पूड़ी लग रही है। आप इसे लंच बॉक्स में भी बच्चों को दे सकते हैं और breakfast में बनाकर तो आप इसे खा ही सकते हैं। सारी पूड़ियों को इसी तरह से हम बना लेंगे और इसे हम आज रायते से सर्व करेंगे। रायते से ये पूड़ी बहुत अच्छी लगती है। तड़के वाला रायता और साथ में मसालेदार मूंग की पूड़ी। तो आज का breakfast कैसा लगा ज़रूर बताइएगा आप हमें। और ये देखिए, breakfast करने के बाद थोड़ी देर मैं बैठ गई और ये आ गए हमारे मिट्ठू। इनकी भी अपनी अलग ही मस्ती है, ये भी परेशान हो जाते हैं मुझसे मिलने के लिए। और जैसे ही मैं बिस्तर पे लेटी, ये आ गए मेरे ऊपर। अब मिट्ठू की टांग बिल्कुल सही हो चुकी है। मिट्ठू हमारे पूरी तरह से स्वस्थ हैं। और घर पर आज कारपेंटर का काम चल रहा है। यहाँ पर माइक्रोवेव लगा था, पर माइक्रोवेव का मुँह इन लोगों ने गैस की पाइपलाइन के पास दे रखा था, इसलिए इसे निकाल कर दोबारा से हम बॉक्स बनवा रहे हैं। ये रखा माइक्रोवेव, बड़े साइज का माइक्रोवेव है और किचन बहुत ज़्यादा छोटा है, इसलिए इसको सेट करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है। और उफ, ये गर्मी, बर्तन में पानी देखा नहीं कि मिट्ठू ने डुबकी लगा दी। और ये करीबन पाँच मिनट तक इसी तरह से नहाते रहे। इसको नहाना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। इसने मेरा पूरा किचन गीला कर दिया था। और कल शाम के टाइम पर मैं रिलायंस गई थी तो वहाँ से ये कुछ मंथली सामान लाई थी। पोहा है और ये इमली है, मूंगफली के दाने हैं, यही घी है, गरम मसाले के पैकेट हैं, चीनी है, चाय पत्ती है। यही जो महीने में सामान यूज होता है, ये सारा सामान मैं ले आई थी और इसको किचन में सही से लगा देते हैं। बस यही थोड़ा सा महीने का सामान था। ये सब लगाने के बाद काफ़ी टाइम हो चुका था और बर्तन किचन में बहुत ज़्यादा फैल चुका था। तो बस यहाँ पर मैं फटाफट से बर्तन धुलने लगी। ये सब काम करते करते मुझे साढ़े ग्यारह बज चुके थे। बर्तन धुलने के बाद तुरंत ही मैं लंच की तैयारी करूँ। तो आज सुबह पाँच बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक मेरे लगभग सारे काम ख़त्म हो गए। मशीन में कपड़े डाल रखे हैं, कपड़े भी हमारे धुल चुके हैं।
बस उनको बाहर फैला देंगे जिससे वो जल्दी से सूख जाए। और आज का ब्लॉग यहीं पर हम ख़त्म करते हैं। आपको हमारे ब्लॉग कैसे लगते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि आपको हमारे ब्लॉग अच्छे लगते हो तो प्लीज़ उन्हें लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। कल फिर एक नए ब्लॉग के साथ आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.